वास्तुशास्त्र, बेडरूम में बिस्तर की सही दिशा कौन सी है, जाने ये काम की बातें। हर कोई ऐसा बेडरूम चाहता है जिसमें एंट्री करते ही ताजगी महसूस हो, जहां आप अपने लाइफ पार्टनर के साथ बेहतर समय गुजार सकें। वास्तुशास्त्र के मुताबिक हमारे रहने की जगह की ऊर्जा हमारे मानसिक स्वास्थ्य और रिश्तों पर गहरा प्रभाव डाल सकती है, इसलिए अपने बेडरूम को वास्तु के हिसाब से तैयार करना चाहिए। आइए जानते हैं ये खास बातें। एक, आपका बिस्तर बेडरूम के साउथ या साउथ वेस्ट कोने में होना चाहिए। यह बिस्तर के लिए अनुकूल दिशा मानी जाती है। सुनिश्चित करें कि बिस्तर का सिरा एक ठोस दीवार से सटा हुआ हो और इसे खिड़की के नीचे रखने से बचें। इसका मुंह दरवाजे की ओर नहीं होना चाहिए। बिस्तर ऐसे कमरे में होना चाहिए जो आकार में नियमित हो और जिसमें अजीब कोने या कोण न हो। दो, बेडरूम के लिए सुखदायक रंग चुनें। चमकीले रंगों से बचें क्योंकि वे बहुत उत्तेजक हो सकते हैं। आकर्षक माहौल बनाने के लिए दीवारों पर हल्के और सुखदायक रंगों का उपयोग करना बेहतर होता है। साउथ वेस्ट दिशा में बेडरूम के लिए गुलाबी या आड़ू रंग विशेष रूप से पसंद किए जाते हैं। वास्तु सिद्धांतों के अनुसार शयन कक्ष में नीला रंग सुंदरता, सच्चाई और समर्पण का प्रतीक है, जबकि हरा रंग आनंदमय माहौल बनाता है। तीन, बेडरूम में आईना रखने से बचें। अगर है भी तो सुनिश्चित करें कि सोते समय उन्हें ढक दिया जाए। शीशा अशांति पैदा कर सकते हैं। वास्तु दिशानिर्देशों के अनुसार बिस्तर के सामने तो आईना भूल कर भी न लगाएं। शीशा जितना बड़ा होगा, वैवाहिक संबंधों में तनाव की संभावना उतनी ही अधिक होगी। चार, ऐसी कलाकृति और सजावट का उपयोग करें जो प्रेम, सद्भाव और एकजुटता की भावना को बढ़ावा दें। बेडरूम के नॉर्थ कोने में इंडोर प्लांट और साउथ वेस्ट कोने में सफेद फूल लगाने से वैवाहिक जीवन में सौहार्द्र और खुशहाली बढ़ती है। कमरे में अकेली बत्तख या हंस जैसी एकल सजावटी वस्तुएं रखने से बचें। इसके बजाय जोड़े में आने वाली वस्तुओं का चयन करें क्योंकि वे प्यार और एकजुटता का प्रतीक हैं। पाँच, दिन के समय बेडरूम में प्राकृतिक रोशनी आने दें क्योंकि यह सकारात्मक ऊर्जा लाती है। आरामदायक माहौल बनाने के लिए शाम को हल्की लाइट का उपयोग करें, तेज रोशनी से बचें। बेडरूम में हल्के नीले या फिर गुलाबी रंग की रोशनी करने से आपके बेडरूम का माहौल और रोमांटिक होता है। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें और ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।